एई गाईज गूड मॉनिंग तो आज ये 1st December और आज से मैं लॉंच कर रही हूँ Online Beauty Course तो आज हम सीखेंगे पहले दिन में Threading केसे किया जाता है जिस तरह से मैं Student को सिखा थी हूँ Classes में मेरे Parler में उसी तरह से मैं आपको पूरा Beauty Course बताऊंगी तो गाईज चलिए अब चलते हैं Parler पे और उसके पहले आप देख लिजिए कि मैं धागा कौन सा यूज करूंगी इसके लिए Threading करने के लिए तो गाईज आप 8 दिन तक पहले Threading की Practice करना पड़ीगी आपको और उसके बाद आपको मैं बताऊंगी आईब्रो शेपिंग आप कैसे कर सकते हो तो मैंने इस वीडियो में बताया है आपको आप अपर लिप्स कैसे Threading कर सकते हैं आप आईब्रो का शेप लेके थोड़ा सा मतलब आईब्रो के शेप लेके पेंट से और उसको कैसे आप Threading का प्रैक्टिस कर सकते हो मैंने सब कुछ बताए ये वीडियो में तो चलिए चलते हैं पारलर में और देखते हैं कि मेरे स्टूड़न किस तरह से Threading की प्रैक्टिस करते हैं तो ओके गाईज आज ये फर्स्ट वीडियो जाएगा उसके बाद मेरे अल्टरनेट डे एक एक वीडियो आएंगे जिसमें आप सब कुछ सीखोगे ब्लीच, फेशल, वैक्स, मैनिक्यूर, पेडिक्यूर सब एडवांस, हैरफोर टीटमेंट पिंपल्स टीटमेंट और बाकी सब भी हाइलाइट से लेके सब कुछ पूरा कोर्स आएगा इसमें तो गाइस, जिसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से सब्सक्राइब कर लो ताकि आप मेरे साथ बने रहो और मैंने मेरा इंट्रो तो दिया ही नहीं तो फ्रेंड्स मैं हूँ इंडियन यूट्यूबर जोसना जैस्वाल और उसके साथ हूँ मैं ब्यूटी शन मेरा है ब्यूटी पार्लर जैसे कि आप सब जानते ही हो मेरे वीडियो आई रहे हैं तो आप सब जानते ही हो तो आज है हमारा फर्स डे और फर्स डे में हम सीखेंगे थ्रेडिंग कैसे किया जाता है सबसी जरूरी चीज है गाई थ्रेडिंग क्योंकि अगर आइब्रो नहीं आई हैर कटिंग नहीं आई आया तो कुछ भी नहीं आया ब्यूटिशन को यह दो चीज आने चाहिए बाकी का सब चीज तो आई ही जाता है वह इजी है पर यह दो चीज जरूर से अच्छे से आने चाहिए आपके आपके आप्रो जितनी अच्छी आप करके दो कि इसी को उतना ही अच्छे आपका मतलब नाम होगा और हैर कटिंग दोनों चीज अच्छे से आनी चाहिए तो गाइस चलिए पहले फर्स डे से थ्रेडिंग स्टार्ट कर देते हैं और फिर रोज मिलते रहेंगे और आप मुझे कमेंट्स करके बताइएगा कि आपको किस तरह से मतलब कितना थ्रेडिंग आया तो देख लीजिए मैंने धागा क 40 नंबर का थ्रेड जो आपको आईब्रो के लिए यूज करना है और यह थोड़ा सा मतलब ठीक आता है तो आईब्रो करते वक्त तूटता नहीं अपने साधे धागे से नहीं कर सकते अपन थ्रेडिंग और इसी से करना पड़ेगा कमपनी कोई भी हो आप उसको 40 नंबर का दागा लीजे आइब्रोस के लिए ओके गाईज चार वार सुन पर दो दागा लिए परसे इस परस्की में लिए बेट दे और यहां से साइड से एक दो दीव चार्व अबोर इसको लम्वे जोंगरी असने यह आप इस को है साइडर güश के नइसे ओicaились अजए चणच जासे चिड़यों घ्यो थे नहां आप हो लाए बन करना खोल नएसा हलका से मुषर से करना हलका से बरस्कला परस्का आपकर से करना क्या एब वे इसको लंबे मिलो, इतना लंबे मिली रोग इतना सेफ पुरेगा रहेगा दॉल ने करना कूँ आपके बाते करो, इसे को देटा है इसको यहां पहले लोग है Senior Student Junior को सिखाव अच्छे से और अच्छे से त्रेडिंग करो 5 मिनिट तक तुमने त्रेडिंग का ही प्रैक्टिस करना है तो गाइस देखें मेरे स्टूडेंट सीनियर स्टूडेंट जूनियर स्टूडेंट को सिखा रहे हैं और इस तरह से ठ्रेडिंग का प्रेक्टिस कर रहे हैं और मेरे कोर्स में डेली फाय मिनिट ये लोग आके ठ्रेडिंग का प्रेक्टिस करते हैं जब तक आपकी ठ्रेडिंग की प्रेक्टिस बराबर से नहीं होगी ना गाइस तब तक आप आप आइब्रोज करना नहीं सीख पाओ गया अच्छे से और ब्यूटिशन कोर्स में सबसे पहले एकी चीज ज़रूरी है कि आपको आइब्रोज अच्छे से आनी चाहिए तो इसलिए आपने ठ्रेडिंग का प्रेक्टिस प्रॉपरली करना है और 8-10 दिन तक प्रेक्टिस करते रहना है उसके बाद आप आइब्रोज करना सिख जाएंगे तो मैं इस वीडियो में आपको आइब्रोज करना भी सिखाऊंगी पर सबसे पहले आप आज फर्स डे है ब्यूटिशन कोर्स का तो आप लोग ठ्रेडिंग का प्रेक्टिस कीजिए देखिए मेरे स्टूडन कितना प्यार से ठ्रेडिंग का प्रेक्टिस कर रहे हैं एक बा स्टूडन बहुत अच्छे से एक्सपर्ट ब्यूटिशन बन जाएं ओके गाइस तो इसी तरह से आप लोग प्रेक्टिस करते रहे हैं अच्छे से करो जिसको नहीं आ रहा है उसको सिखाओ अच्छे से इस तरह से आपको एक दूसरे के हाथ पे अगर नहीं अगर कोई नहीं है अवैलेबल तो अपने पैर पे ही प्रेक्टिस करो अपने पैर पे त्रेडिंग देखिए काचल उसको बराबर से सिखा बेटा उसको फर्स दे है ना तो नहीं समझ नहीं आ रहा है इस तरह से आपको हाथ पे प्रेडिंग के प्रेक्टिस करनी है और अगर कोई अवैलेबल नहीं है तो अपने पैर पे करके दिखाओ तो बेटा जरसा अपने आप से पैर पे करके दिखाओ इस तरह से आपको कमफर्टेबल थ्रेडिंग इस तरह से आपको कमफर्टेबल थ्रेडिंग करना है अपने पैर पे अनले सो रखना है यूं ये वहाण चलाना है पहले आप इस तरह से प्रैक्टिस करोगे ना आपका त्रेडिंग जितना कमफोर्टेबल और एकदम अच्छे से होगा तो उसके बाद आप किसी की आइब्रोस के लिए अच्छे से कर सकते हो जरूरी नहीं है अपने दूसरे का हाथ या पैर अपने को मिले हमारे हाथ हमारे पैर अपने पास है तो उसको लेके भी आप अपने पैर पे कपड़ों पहले प्रैक्टिस कीजिए और एक लिस्ट आपको दस दिन तो प्रैक्टिस करते ही रहना चाहिए दस दिन आप लोग प कॉम्फर्टेबली थ्रेडिंग करना सीख जाओगे और उसके बाद अच्छे से जब थ्रेडिंग एक बार आ जाएगा तो आप लोग आइब्रोज एकदाम कॉम्फर्टेबली कर सकते हो तो गाइस देखिए उर्मी अब हमको बता रही है कि किस तरह से हमने धागा लेना है तो एक साइड पर मुखे एक साइड पर हमने धागे को पकड़ना है और इस तरह से हाथों को ट्विस्ट करना है हाथ को ट्विस्ट करना दिखा नहीं पाई है वापस से करो तो एक बार हाथ को छोड़ दो देखिए इस तरह से हाथ को ट्विस्ट करना है चार से पाँच बार आप ट्विस्ट करोगे और फिर इस तरह से आप मुमें धागा पकड़के यह हाथ में धागा पकड़ोगे एक हाथ में इस तरह से उसको एक बाटन मारोगे इस तरह से हाज और यह आपका threading स्टार्ट हो गया देखे इस तरह से comfortablyly smoothly आपका धागा चलना चाहिए वाउ मस्त चाल एक तब मस्त देखिए मेरे student लगे हैं practice में लगे पड़े हैं लगे पड़े हैं अब कपड़े पे थोड़े दिन स्टार्टिंग में आपने कपड़े पे करना है त्रेडिंग तो गाइस ये student मेरी कली नियु आई है और देखिए उसने भी स्टार्ट कर दिया थ्रेडिंग करना और उससे थोड़ा थोड़ा आ भी गया है इसे इसे कपड़ा चले है से सीनेर स्टूडेंट उसको सिखा रहे हैं तो इस तरह से सिस्टेमिटिक थ्रेडिंग की प्रैक्टिस कीजिए और आप जापना फर्स डे था तो इसके बाद मैं आपको आइब्रो शेपिंग कैसे करते हैं वह नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगी आप तब तक थ्रेडिंग की प्रैक्टिस कीजिए और हर अल्टरनेट डेज मेरे वीडियो जाएंगे ब्यूटी के बारे में ऑनलाइन ब वीडियो की नॉटिफिकिशन मिलती रहेगी और आप सर्च करोगे ओनलाइन ब्यूटी कोर्स डे वन डे टू डे त्री तो इस तरह से आपको सारे वीडियो मिल जाएंगे तो गया गाइस होप आप जरूर से प्रैक्टिस सुरू कर दोगे और आट दिन के बाद मैं आपको आइबरो कैसे करनी हैं वो सिखाऊंगी तब तक आप ठ्रेडिंग का प्रैक्टिस करते रहे तो मेरे स्टुडेंट बेचारे लगे पड़े हैं मज्जे से लगे पड़े इस अब लोग बाई बोल दो और चैनल को सब्स्राइब करने के लिए बोल दो लाइक करने के लिए लाइक करिए और शेयर करिए थैंक यू थैंक यू पूजा बहुत अच्छे से बोला अपने थैंक यू तो गाइस प्रैक्टिस जरूर से करना तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में ठीक है घाइस आपको थोड़ा थ्oureदिंग आ जाए थोड़े दिन में दो तिन दिन में तो आपने इस तरह से पेंड से आइब्रो का शेप बनाना है और फिर आइब्रो के शेप के हिसाब से अपना धागा खुमाना है और इसी तरह से आपको प्रैक्टिस करने हैं क्याई को कोई आइब्रो देगा नहीं उनके आइब्रो उड़ गई तो इसलिए आपको इस तरह से प्रैक्टिस करनी है तो इस तरह से मैंने पेन से आइब्रो का शेप बनाए आप मेरी स्टूडेंट देखिए आजु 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 के बाल निकालेगी और दिमाग में यही रखना है कि यह एब्रो है और यह लाइन में हमको बाल निकालना है तो गाइज इस तरह से हम करेंगे और अपना धागा अन्दर im without us healthretchle उसके बारे में कि ताकि हमारा धागा हुआ थाए बीच यह से पूरा हमने यह करना है कॉ différentes हो गया देखो आइब्रो सा शेफ तो बरोबर कर तो बनाई है और उसके आस-पास हमने प्रेडिंग का प्रेक्टिस करना है तो गाइज आप इतनी प्रेक्टिस तो कीजिए उसके बाद आपको मैं आगया आइब्रो कैसे बनानी है उसी सिखाऊंगी ठीके तो आट दिन के बाद मिलते हैं और कमेंट्स करके मुझे जरूर से बताईए कि आपको आपकी प्रेक्टिस कितनी हुई है अगर जितने को आ गया है थेडिग करना ।के हैं? नावारा नावारा कि अपर लिप्स करने के लिए अपर लिप्स करने के लिए पहले हम पाडर लगाएंगे और फिर बाद में देज़ करेंगे ना फिर में दालो वो पाडर लगाएंगे और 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 लगाए प्रवस्थाई ट्रॉब्साइब बाल लाहता है अपसी अपसी एफ लुक रहा है अच्छा समझ में आ रहा है ना आप सभी को एक दम पास में लिए बिटा हां पास से ले ज़रा थेडिंग उनको ज़रा थोड़ा सा कि देखसे लायग से लह कि अपिग एक दायबों पास में रहारा थे आ अपपा थे एक रच जसे धी होल तो कि ऊकित जब हारा है आप से आप से अचैब को एक समय जाँ ठwwारा चो łam तो इतना दर्द Ihrer ने होता पूर थोड़ा मीठा मीठा धर्द ़ता है और चलता है अच्छे दिखने के लिए तो थोड़ा वर्यटस कender के लेना हिब पड़ेगा न वर्म Banks धोन्ह साइद से थ्होड़ा थ्रेड्विंग हो गया है और deeply सब्सक्राइब होगा मेरा थ्रेडिंग ये अच्छा से अप्पलिक्स थ्रेडिंग और अच्छा दिखता है सामने का पोर्षन अगर क्लीन हो न लिप्स का पोर्षन स्पेशन ही हम जब लिप्स्टिक लगाते हैं तो क्लीन हो तो अच्छा दिखता है गाईस तो आप लोग इस तरह से घर पे प्रेक्टिस कीजिए उसके बाद में आपको आपरो स्केसे करना है वो प्रेक्टिस का प्रेक्राइब का थाउय झाया बाहर है भया है तो यस्वश्छा था क्रिंद़न हया जिजगन वच्छा kषवाई-च्रप रिपरी, जिए दो अच्छा रिरखवाफदी गवार